Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हमने एक टूटे हुए गमले से Fairy Garden तैयार किया हुआ था, वो आज शेयर करने वाले हैं आप सबके साथ। पहले जो टूटा हुआ गमला है उस पर हम कलर कर लेंगे, क्योंकि कलर कर लेने से वो देखने में अच्छा लगने लगेगा और जो टूटे हुए टुकड़े हैं गमले के उनको भी हम कलर कर लेंगे। इस तरीके से जब आप कलर कर लेंगे तो आपका गमला देखने में अच्छा लगने लगेगा और कलर जो आपके पास हो वो आप कर लीजिए। उसके बाद हम उस टूटे हुए गमले में मिट्टी डाल लेंगे और मिट्टी डालने के बाद जो ये टुकड़े हमने कलर किए हुए हैं इन सभी को उसमें सेट कर देंगे। और ये हमने जो छोटे-छोटे टुकड़े रखे हुए हैं इनसे हम बनाएंगे सीढ़ियाँ। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे मेरे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और लगाते हैं वो टूटे हुए टुकड़े और तैयार करते हैं Fairy Garden. इस टूटे हुए गमले में आप जो भी टुकड़े लगाएंगे वो आप अपने मन चाहे आकार में लगा सकते हैं। आपको जिस तरीके से भी लगाना अच्छा लगे वैसे आप लगा लीजिए। मैंने तीन टुकड़ों को लगाया हुआ है। सबसे ऊपर ये चौड़ा वाला टुकड़ा लगाया है और टुकड़े लगाने के लिए मिट्टी में आप किसी चीज़ की हेल्प लेकर के थोड़ा सा गहरा गड्ढा बना लीजिए और उसके बाद जब ये टुकड़ा आप इसमें रखेंगे तो ये आसानी से रख जाएगा। इस तरीके से आप सारे टुकड़े सेट कर लीजिए और उसके बाद हम इसमें बनाएंगे सीढ़ियाँ। सीढ़ियों को बनाने के लिए हमने ये टाइल्स के छोटे-छोटे टुकड़े लिए हुए हैं। आप चाहें तो अगर आपके घर में कोई पत्थर वगैरह पड़ा हुआ हो टूटा तो उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इन छोटे-छोटे टाइल्स के टुकड़ों को हमने कट किया हुआ है और इसी से हमने ये पूरी सीढ़ी तैयार की हुई है। अगर आपके पास ये टुकड़े नहीं हैं तो आप पत्थर के टुकड़े भी यूज़ कर सकते हैं और आप चाहें इसमें कोई भी तरीके का पौधा लगा सकते हैं। हाँ, इसमें हम वो पौधे लगाएंगे जो बहुत ही कम पानी में चलने वाले हों, क्योंकि ये टूटा हुआ गमला है तो इसमें ज़्यादा पानी नहीं रुकेगा। इस तरीके से हमने पूरी सीढ़ी कंप्लीट कर ली। आप अपने टूटे हुए गमले को भी फेंकिए नहीं, उसमें भी आप छोटे-छोटे से प्लांट लगा सकते हैं। इसमें मिट्टी थोड़ी कम रह गई थी, वो मिट्टी इसमें मैंने बढ़ा ली है और अब इसमें हम लगाएंगे प्लांट। हमने अपने Fairy Garden में एक लगाया हुआ है जेड प्लांट, एक अगेव का प्लांट लगाया है और थोड़ी सी रिबन ग्रास भी लगाई है, एक बोट लिली का प्लांट लगाया है, एक स्नेक प्लांट छोटा सा लगा दिया है और इस तरीके से हमने तीन चार तरीके के पौधे इसमें लगा दिए हैं। इस टूटे हुए गमले में आप जो भी पौधा लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। सेकुलेंट फैमिली के भी बहुत सारे प्लांट हैं, आप उनको लगा सकते हैं, वो भी बहुत कम पानी में ही चलते हैं। और साथ ही साथ में कैक्टस वाले पौधे भी बहुत कम पानी में चलते हैं, उन्हें भी आप लगा सकते हैं। और डेकोरेशन के लिए आप वाइट कलर का स्टोन डालेंगे तो आपका ये Fairy Garden बहुत ही खूबसूरत लगेगा।
और ऊपर सजाने के लिए आप इसमें कोई हट वगैरह भी रख सकते हैं। अगर आपके पास कोई छोटी-छोटी सी चेयर रखी हो या कुछ भी जो भी हो डेकोरेशन वाला सामान, उसको आप इसमें रख लीजिए और फिर देखिए आपका कितना सुंदर Fairy Garden तैयार होता है। हमने इसमें कुल पांच पौधे लगाए हैं। एक हमने ये लगाया है पत्थर चटा का और ये भी बहुत कम पानी में चलता है। दूसरा बोट लिली, वो भी कम पानी में चलता है और स्नेक प्लांट वो भी बहुत कम पानी में ही चलता है और जेड प्लांट भी कम पानी में ही चलने वाला प्लांट है। और इस तरीके से आप भी तैयार करिए अपने घर में टूटे हुए गमले से एक Fairy Garden. I hope आप सबको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video ko LIKE कीजिए, SHARE कीजिए। नेक्स्ट Video में फिर मिलते हैं किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। हमारा Video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।